सो आप भी अगर एक 4K monitor ढूंढ रहे हो और आपका बजट ऑलमोस्ट थर्टी थाउजेंड के आसपास है और आप चाहते हो कि आपको एक ऐसा 4K monitor देखने को मिले जहां पर आईपीएस पैनल का यूज किया गया हो, क्योंकि यार 4K monitor तो आपको मार्केट पे बहुत सारा देखने को मिल जाता है, बट 4K monitor का जो असली मजा आता है ना वो आता है आईपीएस पैनल के साथ। और मैं मानता हूँ आप अगर एक 4K monitor बाय कर रहे हो तो आईपीएस पैनल का ही बाय करो, क्योंकि यार मार्केट पे तो आपको वीए या फिर टीएन पैनल के साथ भी 4K monitor देखने को मिल जाता है। बट आप अगर 4K monitor बाय करने की सोच रहे हो तो आप कहीं ना कहीं प्रोडक्टिविटी काम करोगे, like Photoshop, video editing, graphics designing, colour grading और इन सभी कामों के लिए मैं मानता हूँ आईपीएस पैनल काफी ज्यादा बढ़िया चॉइस रहने वाला है। तो ज्यादा यहाँ पर हम टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको तीन ऐसी 4K monitor बताऊंगा जो कि आईपीएस पैनल के साथ आता है और मार्केट के अंदर टॉप सेलिंग monitor भी निकल के आ जाता है करंट टाइम के अंदर। और आपका भी नीड अगर एक 4K monitor है तो वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहो। सो लिस्ट के अंदर जो पहला 4K monitor आता है LG ब्रांड की तरफ से, LG 27 inch 4K monitor, जो कि आप देख सकते हैं डिजाइन वाइज काफी ज्यादा नाइस लुकिंग डिजाइन है। फ्रंट साइड पे आपको बेजल डिजाइन देखने को मिल जाता है। और अगर बात करें इस monitor की ड्यूरेबिलिटी के बारे में, आपको सिल्वर डिजाइन के अंदर या फिर सिल्वर बॉडी के अंदर आपको देखने को मिल जाता है। सो ये जो monitor है काफी ज्यादा ड्यूरेबल monitor भी निकल के आ जाता है। अगर बात करें कुछ डिस्प्ले स्पेसिफिकेशन के बारे में, 4K IPS panel का डिस्प्ले आपको इस monitor के अंदर देखने को मिल जाता है। इस monitor पे आपको 300 निट्स का ब्राइटनेस देखने को मिल जाता है, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया ब्राइटनेस मैं कहना चाहूंगा। उसके साथ साथ इस monitor के अंदर आपको S R G B ninety nine percent colour correction देखने को मिल जाता है। तो डिस्प्ले के अंदर जो कलर ग्रेडिंग जैसे काम है वो आप काफी ज्यादा बढ़िया तरीके से कर सकते हैं। और इस monitor का डिस्प्ले के अंदर आपको बहुत सारे फीचर्स देखने को मिलता है, like Radeon FreeSync, gaming specification, D A S mode और भी काफी सारे बेहतरीन फीचर है जो कि आप प्रोडक्टिविटी कामों के अंदर यूज कर सकते हैं। बात करें इस monitor के अंदर पोर्ट के बारे में, तो बेसिकली सभी लोग monitor को आज की डेट पे HDMI पोर्ट से कनेक्ट करते हैं। तो इस monitor के अंदर आपको HDMI पोर्ट देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपको हेडफोन आउट का भी पोर्ट देखने को मिलता है। जो लोग प्रोडक्टिविटी काम करते हैं उन लोगों के लिए हेडफोन आउटपुट काफी ज्यादा मायने रखता है, तो यहाँ पर हेडफोन आउटपुट का भी पोर्ट देखने को मिल जाता है। सो अगर ओवरऑल बात करें तो जो monitor है इस प्राइसिंग के अंदर या फिर थर्टी थाउजेंड प्राइसिंग के अंदर काफी ज्यादा बढ़िया monitor हो जाता है। और Amazon डॉट इन पे ये जो monitor है तीस हजार रुपए के अंदर टॉप सेलिंग monitor भी निकल के आ जाता है। सो इसको आप अगर बाय करना चाहते हो तो वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने इसका लिंक प्रोवाइड कर दिया है, आप वहां पर जाके इस monitor को जरूर देख सकते हो। जो सेकंड monitor लिस्ट के अंदर आता है सैमसंग की तरफ से। सैमसंग के बारे में तो आप सभी जानते हो, सैमसंग का डिस्प्ले आपको कहीं ना कहीं सभी smartphone के अंदर देखने को मिल जाता है या फिर एप्पल का smartphone पे भी आपको सैमसंग का डिस्प्ले देखने को मिलता है। तो सैमसंग का monitor भी आपको काफी ज्यादा बढ़िया एक्सपीरियंस प्रोवाइड कर देगा। Samsung 28 इंच का आपको 4K monitor देखने को मिलता है, जो कि एक bezelless design IPS panel monitor है, जिसका कि आप डिजाइन देख सकते हो। डिजाइन काफी ज्यादा बढ़िया है। बिल्ड क्वालिटी वाइज इसके अंदर आपको मेटल बिल्ड क्वालिटी के अंदर देखने को मिल जाता है, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया निकल के आ जाता है। अगर बात करें इस monitor की कुछ स्पेसिफिकेशन, सबसे पहले जो monitor है दो साइज के अंदर दोस्तों आपको देखने को मिल जाता है, 28 inch 4K resolution monitor और 32 इंच साइज के अंदर आपको देखने को मिलता है। आपको कौन सा साइज बाय करना है वो आपके हाथ में, मेरे ख्याल से बहुत लोग ज्यादातर टाइम 28 इंच monitor को बाय करते हैं, बट आपका अगर साइज थोड़ा ज्यादा बड़ा चाहिए, थोड़ा ज्यादा बड़ा डिस्प्ले चाहिए तो आप 32 इंच को भी बाय कर सकते हो। अगर बात करें कुछ स्पेसिफिकेशन के बारे में तो इस डिस्प्ले के अंदर आपको एच डी आर टेन का सपोर्ट देखने को मिलता है, ए एम डी का फ्री सिंक देखने को मिलता है और यहाँ पर आपको कलर ग्रेडिंग टेक्नोलॉजी जैसे काफी सारा बढ़िया फीचर्स देखने को मिल जाता है, जो कि आपके लिए कहीं ना कहीं काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और बात करें ब्राइटनेस के बारे में, यहाँ पर आपको ऑलमोस्ट 300 नीट्स का ब्राइटनेस देखने को मिलता है, जो कि मेरे ख्याल से एक monitor के अंदर काफी ज्यादा बढ़िया सफिशिएंट ब्राइटनेस माना जाता है। सो अगर ओवरऑल देखा जाए तो सैमसंग की तरफ से जो monitor है कहीं ना कहीं काफी ज्यादा बढ़िया निकल के आ जाता है, बट स्टिल मैं कहना चाहूंगा सैमसंग का जो monitor है इसका प्राइस थोड़ा ज्यादा है। मेरे ख्याल से जितना स्पेसिफिकेशन प्रोवाइड कर रहा है उनमें से थोड़ा ज्यादा प्राइसिंग यहाँ पर चार्ज किया जा रहा है, जो कि है almost thirty one thousand rupees. So आप अगर एक सैमसंग का ही monitor बाय करना चाहते हो, आपको सैमसंग का monitor काफी ज्यादा पसंद आता है, आप सैमसंग का एक 4K monitor बाय करना चाहते हो, देन आप इस monitor को बाय कर सकते हो, क्योंकि जो monitor है Amazon डॉट इन के अंदर टॉप सेलिंग monitor के लिस्ट के अंदर निकल के आ जाता है। इसका भी जो बाय लिंक होता है मैंने आपको डिस्क्रिप्शन पर प्रोवाइड कर दिया है। लिस्ट के अंदर जो तीसरा पोजीशन के अंदर monitor है आता है डेल ब्रांड की तरफ से। डेल इंडियन मार्केट पे काफी ज्यादा पॉपुलर ब्रांड है और डेल का Laptop कहीं ना कहीं सभी लोग यूज भी करते होंगे या फिर कर रहे होंगे। डेल की तरफ से 27 inch 4K monitor देखने को मिलता है, जिसका प्राइस है थर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज। मैं मानता हूँ तीन हजार रुपये थोड़ा ज्यादा है, बट ये जो monitor का स्पेसिफिकेशन है वो भी काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिलता है। सबसे पहले बात करें डिजाइन के बारे में, डिजाइन काफी ज्यादा प्रीमियम लुकिंग डिजाइन प्रोवाइड किया गया है। Silver stand and silver colour के अंदर आपको देखने को मिल जाता है, जो कि आज दिखने में काफी ज्यादा प्रीमियम लुक प्रोवाइड कर देता है। बात करें इस monitor की कुछ स्पेसिफिकेशन, इस monitor के अंदर जो पैनल है वो आईपीएस पैनल है और इसके साथ साथ ये जो पैनल है वो एएमडी का फ्री सिंक सपोर्ट करता है। तो यार जो लोग प्रोडक्टिविटी काम करते हैं उन लोगों के लिए काफी ज्यादा बढ़िया है और गेमिंग लोगों के लिए या फिर गेमर के लिए यहाँ पर gaming ultra boost technology provide किया गया है। जो लोग गेम खेलने के लिए एक 4K monitor को बाय करते हैं उन लोगों के लिए भी यहाँ पर ध्यान रखा गया है। अगर बात करें इस monitor की ब्राइटनेस के बारे में, 300 निट्स का ब्राइटनेस देखने को मिलता है, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया एंड सफिशिएंट ब्राइटनेस है एक monitor के लिए। और अगर ओवरऑल देखा जाए तो काफी ज्यादा बढ़िया monitor है, बेजल्स काफी ज्यादा पतले है और जो लोग प्रोडक्टिविटी काम करते हैं उन लोगों को ध्यान रखा गया है, गेमिंग लोगों को भी ध्यान रखा गया है। सो काफी ज्यादा बढ़िया monitor निकल के आ जाता है। थोड़ा सा प्राइसिंग यहाँ पर ज्यादा है, बट आप अगर एक फ्यूचर प्रूफ एंड काफी ज्यादा बढ़िया डिजाइन के अंदर आने वाला एक 4K monitor बाय करना चाहते हो और आपका प्राइस ऑलमोस्ट थर्टी थाउजेंड रुपए के आसपास है, देन इस monitor को आप बाय कर सकते हो। सो दोस्तों यही था कुछ तीन 4K IPS panel वाले monitor जो कि आप बाय कर सकते हो तीस हजार रुपए प्राइसिंग के अंदर। अगर बात करें कौन सा monitor आपके लिए बेहतरीन है या फिर कौन सा monitor आपके लिए बेहतर है, तो देखो यार सबका अपना अपना चॉइस यहाँ पर कहीं ना कहीं निकल के आ जाता है। सभी monitor काफी ज्यादा बढ़िया है अपने प्राइस पॉइंट के अंदर। अगर बात करें LG 27 inch 4K monitor के बारे में, ये जो monitor है काफी ज्यादा बढ़िया monitor है, Amazon के ऊपर टॉप सेलिंग monitor है। और अगर बात करें सैमसंग के बारे में, तो सैमसंग के बारे में भी आप सभी जानते हैं सैमसंग काफी ज्यादा बढ़िया monitor यहाँ पर प्रोवाइड करता है, काफी ज्यादा बढ़िया डिस्प्ले प्रोवाइड करता है।
तो सैमसंग का monitor भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया इस प्राइसिंग के अंदर। और जिन लोगों को एक काफ़ी ज़्यादा बढ़िया monitor बाय करना है, एक न्यूली लॉन्च हुआ monitor बाय करना है, तो कहीं ना कहीं आप डेल की तरफ से आने वाला Dell 27 inch 4K monitor को बाय कर सकते हो, जो कि आप तीस हज़ार रुपये से थोड़ा ज़्यादा है, यानी थर्टी थ्री थाउजेंड रुपये के अंदर आपको देखने को मिलता है। सो कहीं ना कहीं प्राइसिंग के अंदर मैं कहना चाहूँगा काफ़ी ज़्यादा बढ़िया monitor है जो तीनों monitor है। सो आप अगर इन तीनों monitor के अंदर अगर किसी भी monitor को बाय कर लोगे अपना प्राइस के हिसाब से, तो आप काफ़ी ज़्यादा बढ़िया monitor यहाँ पर कहीं ना कहीं चूज कर पाओगे, क्योंकि यार तीनों monitor अपने अपने हिसाब से काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है। सो गाइस आज की वीडियो में इतना ही था। मैं मिलता हूँ आपसे न्यू वीडियो पे। आप मुझे कमेंट पे बताइए आप कौन सा monitor को बाय कर रहे हो।